Hello everyone, welcome to my secret recipe corner. आज हम बनाएँगे momoschutney, चटपटी चटकारेदार गाढ़ी गाढ़ी momoschutney, जिसे बनाना काफ़ी आसान है और जो झट से बनकर तैयार होती है और ये बस तीन चीज़ों से बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं momoschutney. मार्केट जैसी momoschutney बनाने के लिए ये हमने सूखी लाल मिर्च ली है। ये चटनी आप किसी और सूखी लाल मिर्च से भी बना सकते हैं। और यहाँ पर लिए हैं मैंने चार मीडियम साइज के टमाटर और लहसुन की कलियाँ जिन्हें मैंने छील लिया है। लहसुन momoschutney में मेन इंग्रेडिएंट होता है। तो सबसे पहले हम टमाटर में बीच में कट लगाएँगे, बस हम इन्हें दो पीसेज में ही कट करेंगे और इस तरह से सभी टमाटर में कट लगा लेंगे। अब हम लेंगे एक कढ़ाई और उसमें एक कप पानी डालकर पानी को बॉईल होने देंगे। पानी बॉईल हो गया है। अब हम डालेंगे इसमें सूखी लाल मिर्च और इन्हें सॉफ्ट होने तक उबलने देंगे या पाँच छः मिनट के लिए उबालेंगे। मिर्च को उबलते हुए पाँच छः मिनट हो गए हैं और ये अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं। अब हम डालेंगे साथ ही इनमें टमाटर। इन्हें भी सॉफ्ट होने तक उबालेंगे या जब तक इनकी स्किन ना निकल जाए इन्हें तब तक उबालेंगे और साथ ही डाल देंगे लहसुन की कलियाँ और इन्हें ढककर पाँच छः मिनट के लिए पकने देंगे। पाँच छः मिनट हो गए हैं और ये देखिए ये चीज़ें थोड़ी सॉफ्ट हो गई हैं। अब मैं इसमें डालूँगी ग्रेट किया हुआ अदरक और इन्हें दो मिनट के लिए और पकने देंगे, जिससे अदरक का फ्लेवर इन सब चीज़ों के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। बस ढक देंगे और दो मिनट के लिए और पकने देंगे। दो मिनट हो गए हैं और ये देखिए ये अच्छे से पक गए हैं। ये देखिए टमाटर की स्किन भी अलग निकल रही है। बस हमें इन्हें इतना ही पकाना था। अब इन्हें ठंडा होने देंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। ये ठंडा हो गया है। टमाटर की स्किन हम इस तरह से अलग हटा देंगे और सब चीज़ों को जार में निकाल लेंगे। हमने जार में सभी चीज़ों को निकाल लिया है। अब हम इसे ग्राइंड करेंगे और इसमें एक्स्ट्रा पानी नहीं डालेंगे। इसे हमें बिल्कुल स्मूथ पीसना है। हमने इसका स्मूथ पेस्ट बना लिया है। अब लगाएँगे हम इसमें एक तड़का। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। जब ऑयल हल्का सा गर्म हो जाएगा तब डालेंगे हम उसमें एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज और प्याज को हल्का सा ब्राउन होने तक भून लेंगे। प्याज हल्की ब्राउन हो गई है। अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने momoschutney का पेस्ट बनाया था, बस इसे इसमें ऐड कर देंगे और इसे थोड़ी देर के लिए पकने देंगे। अब डालेंगे इसमें हाफ टी स्पून नमक या स्वाद अनुसार और इसका टेस्ट बैलेंस करने के लिए डालेंगे इसमें हाफ टी स्पून शुगर। बस एक दो मिनट के लिए और पकाएँगे और हमारी momoschutney बनकर रेडी। आप इसे गर्मा-गर्म मोमोज के साथ सर्व कर सकते हैं। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Secret Recipe Corner को सब्सक्राइब कीजिए और ऐसी और वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए।